प्रिय भक्त करो शानी पीट मंतिर इस पटेर नगर नहीं दिली से मैं गुरु मारुक्मनी आप सभी भक्तों का स्वागत करती हूं हमारे आज के इस काहिक्रम में आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि अपने घर की किस दिशा में किस प्रकार की पोटो लगाके आप धन को अपनी और और आकरशित कर सकते हैं आपकी घर में धन का आगमन बढ़ सकता है पैसों में वृति होगी धन आपकी ओर खिंच करके आएगा यही मैं आपको बताने वाली हूँ तो जिन भी लोगों के घर में धन की कमी है इस वीडियो को अंध तक जरूर लेकें क्योंकि बहुत सारी ग्रांतियाज आपकी टूबने वाली है और माता महलक्ष्मी को अपने घर मी सदा के लिए वासके से कराना है यह भी आपको जाने को मिलेगा साथ ही मैं आपको धन्यवाद करना चाहिए क्योंकि आज आप ही के कारण हमें यूट्यूब से एक गोल्डन अवार्ट राप्त हुआ है यूट्यूब के हेड़कोर्टर से अमेरिका से हमें एक गोल्डन अवार्ट आया है क्योंकि हमने 10 लाग सब्सक्राइबर्स अपनी यूट्यूब चैनल के ग्रोस करती हैं और आज इस समय कि स्टिति की बात करें तो 11 लाग सब्सक्राइबर्स हमारे इस यूट्यूब चैनल में तो ये सब आप ही के कारण संभव है इसलिए जितने नहीं हमारे सब्सक्राइबर्स हैं उन सभी को मैं तहें दिल से करती हूं और उनके प्यार के लिए उनके आशिरवाद के लिए उनके शुब कामनाओं के में बहुत ही आभारी हूं बहुत से लोगे प्रश्म करते हैं गुरुमा आप अपना जनम दिन कैसे बाते हैं इस बान मैं अपने जनम दिन पे मैं स्कूल की तरब और यहां पतेल अगर में जो ही गवर्मेंट स्कूल हैं बढ़ने के लिए वहां परमने इस बार प्रशाद विच्रन किया तो वहां अप तरके मुझे बहुत ही तसलिय और बहुत ही साटिस्फेक्शन मिलता है तीसरी बाप मैं आप से कहना चाहते हूं आप इसे बहुत सारे लोग हमसे जुडना चाहते हैं और जुडने के लिए आगे भी आ रहे हैं अभी हमें जीवर एरपूर्ट जो बन रहा है वहाँ पर कोई एक व्यक्ति है, सजन है वो मिले आएं थे हमसे हां दिली में और उन्होंने हमारी शनीपीट मंदिर के लिए पात सो गस जमीन देने की इच्छा जाहिन की है वो चाहते हैं कि हम उस जमीन को लें वो हमारे मंदिर को, शनीपीट मंदिर को ये जमीन दान करना चाहते हैं और चाहते हैं कि उस जमीन पे हम कुछ बनाएं, कुछ धर्म की सेवा करें लेकिन समस्या ये हैं कि इतनी दूर जागना संभब लिए वहाँ जाना, वहाँ कंस्ट्रक्शन कराना और फिर से उस जगे का फ्रिचार करना, उस वहाँ पे किसी मंदिर को दुबार से स्थाफित करना बहुत कछिन है हम यहां दिली में बैठते हैं, सेंट्रल डैली में और पूरी दुनिया से यहीं पर हमार से लोग मिलने आते हैं तो अगर दिली के आसपास ही कोई जगे होती तो यह जादा बहतर रहता क्योंकि यह पर जाकर के वहाँ निर्वान करना बहुत कठिक हो जाएगा लेकिन आप लोग धर्म को आगी बढ़ाना चाहते हैं, आप लोग हम से जोना चाहते हैं यह बात जान करके मुझे बहुत ही अच्छा लग रहता है बहुत से लोग अपनी देली इंकम का, मंचली इंकम का कुछ हिस्सा भी हमको पेटियम के मात्यम से और हमारे बैंक अकाउंट में जो मंदिर का शनी देव भगवान का बैंक अकाउंट है उसमें भी ट्रांसफर करते रहते हैं कुछ लोग तो रोजाना ही अपनी आमदनी का कुछ हिस्सा भीज रहे हैं कुछ लोग मंचली देजते हैं उन सभी लोगों को भी मैं तही दिल से धन्यवाद करना चाहती हूं क्योंकि इस सभी धार्मिक कारे धर्म को आगे पढ़ाने के कारे हैं हम आप ही जैसी लोगों की कारें कर पा रहे हैं लिकिन साथ ही एक निवेदन और कर रही हूं कि आप अपना नाम अश्य भेजें आपके लिए पूजा भी अवश्य कर सके जिन ही लोगों ने हमारे इस चैनल को गुरू रचनी शुशी को सब्सक्राइब नहीं किया है एक बहुत बड़ा परिवार ये बच चुका है यूट्यूब चैनल तो यदि आप इसके मेंबर अभी तत नहीं बने हैं तो तुरंत ही स पसंद का वीडियो देख सके चली अब बात करके हैं आपकी राशी के बारे में वह ऐसी कौन सी दिशा है जहां एक फोटो लगा देने से आपके घर में धन की रुची होने लगी पैसा एक तरीके से उसका फ्लो बढ़ जाएगा अचानक से पैसा आने लगीगा ये रुका ह लेन का अधायस्त नां टी या सद्रत श्थामि नारद एक दिन श्री नारट जी भगवार्ण श्री विष्नों के पास करें चैनल और जाकर उनसे कहते हैं कि हे प्रभु मैं पृत्वी का भ्रमन करता हूँ तो हमेशा लुग मुझसे पूछते हैं कि ये नारद आप जिस नारायन को भजते रहते हैं नारायन नारायन कहते रहते हैं वो रहते कहा हैं उनका पता उनका अड्रेस पता ताकि हम भगवान को जाकर कि सीधा मना ले और कृपा दाप्त कर ले नारजी विष्णोजी से पूछते हैं कि मुझे ये बतावा का पर्मिनिट अड्रेस कौन सा है भगवान श्री विष्णोग मुस्कुराते हैं कुछ नहीं बोलते हैं तो नारजी कहते हैं ही प्रभू, क्या मैं ऐसा बता दूँ कि जितने भी मंदिर आपके नीचे मुझे लोग पर है उन्हें सभी में आप रहते हैं तो भगवान श्री विष्णोग मुस्कुराए फिर नारजी ने कहा कहीं ऐसा तो नहीं प्रभू जितने भी योगी, साधू, सन्यासी हैं आप उनके हृदे में रहते हूं हगवान श्री विष्णू फिर मुस्कुरा दिये नारजी ने कहा फिर तो प्रभू जरूर मैं उनको ये बता देता हूं कि आप वेकुंट में रहते हूं हगवान श्री विष्णू ने तब कहा ये नारज ना तो में वेकुंट में रहता हूं ना ही मैं योगियों के रिदे में रहता हूं साधियों के रिदे में रहता हूं और ना ही मेरा पर्मनेंट अड्रेस को इमत रही है मैं तो केवल वहां रहता हूं जहां मिल करके मेरे भक्त, मेरा फिर्दन करते हैं, मेरे नाम का गुनगान करते हैं भजमन नारायन जाहे वो भूल से ही क्यों न इश्वर वेँ बसते हैं हुν रहते हैं अब साथ ही आपको ये बताना चाहूं कि बहुत से लोग मुझसे कहते हैं कि गुरुमा लक्षमी जी हमारे यहां आती तो हैं लेकिन टिकती नहीं पैसा खुब आता है लेकिन जब जरूरत है जब लग रहा है कि चलो अब बच्चत होने लगी है तो हाथ में कुछ भी नहीं बचता ऐसी यदि समस्य आपके साथ भी है तो आज मैं उसका कारण आपको बताने वाले हूँ यदि आप केवल माता महा लक्षमी का ध्यान करते हैं उनका चिंतन करते हैं उनका जाप करते हैं उनकी पूजा करते हैं तो माता लक्षमी का वाहन कौन सा है आप जानते हैं माता लक्षमी उल्लू पर सवार है और ऐसी लक्षमी जो उल्लू पर सवार है कहते हैं वो उल्लू ही बना करके चली जाती है तो माता लक्षमी को अपने हां कैसे बुलाएं और सिर कैसे करें माता लक्षमी को हमेशा ही अपने हाँ विष्णु जी के साथ गुलाना चाहिए क्योंकि माता लक्षमी ऐसे में गरुड लेवता पर सवार होके आती है विष्णु जी के साथ आती है और सदा ही अपने भक्तों के हाँ वास कर लेकिन सबसे पहले जानेंगे आपकी राशी के बारे, कौनसी राशी को कौनसा फोटो, चित्र या पेंटिंग अपनी घर में लगानी चाहिए और किस दिशा में लगानी चाहिए ताकि उनके घर में सौभाग के किपृती हो, ताकि उनके घर में घुडलक और बड़े, पैसा और बड़े, आमदनी और बड़े, बहुत सारे इंकम के नई सोर्स लुड़ें और घर के लोग भी खुशहाल रहें तो सुख्षांती को अट्रैक्ट करते वाली वो पेंटिंग, वो फोटो और दिशा कौनसी है चलिए जाते हैं लेकिन सबसे पहले बताना चाहूं कि अपने घर में आपको अपने गुरु का फोटो भी अवश्य लगाना चाहिए ऐसे लोगों के घर में गुरु देव की खुरपार है उनकी रख्षा होती है तो बहुत से देवी देवतां के चित्रा आप लगाते होंगे लेकिन अपनी गुरु का फोटो लगाना ना बहुत अगर आपके गुरु है और उनका फोटो अब तक आपने नहीं लगाया बहुत शुक्त दिन आ रहे है दिवाली का उस पर आप साफित कर लें और यदि गुरु ही नहीं है चीवन में तो गुरु अवश्य बनाएं किसी को गुरु जरूर मानें और उनका फोटो अपनी घर में लगाएं गुरु का जब भी सुवे आप दर्शन करते हैं गुरु को देखते हैं तो उनकी वाइब्रेशन उनकी जो एनरजी होती है वो आपको हील करते हैं आपको प्रोटेक्ट करते हैं आपकी बहुत सारी समस्याओं को अपने उपर लेती हैं उसमें कमी ना दिए तो आपनी रक्षा के लिए जीवन में वृथी के लिए अपने गुरु का दर्शन करके सुवे अपने धिन का प्रारम को करना चाहिए करते हैं राशी के अनुसार कौन सी फोटो और किस दिशा में आपको लगा लिए चलिए बात करते हैं मकर राशी अगर आपकी राशी मकर है यारी कि क्या प्रे कौन है तो आपको अपने घर में बृधी के लिए सौभागती की प्राप such यूए इसा करनी के लिए आपने घर में जो गोड़े होते हैं, अगर आपने दिखा हो भागते हुए गोड़े, वो बहुत ही लखी एक पेंटिंऑ मानी जाती है, और आपको बहुत यादिक सूद करेगा। तो अपने घर में भागते हुए गोडे की जो जुन्द होते हैं उसमें दो तीन या चार या पांच गोडे भी हो सकते हैं उनका जुन्द आप लगाए भागते हुए लेकिन गोडे स्टिल नहीं होने चाहिए वो भागते हुए होने चाहिए उसकी आप फोटो या सुनलब दिख रही हो उसमें रोशनी हो ऐसी पेंटिंग लगाने से भी आपको खुब लाप राप्त होगा आप आकाश की पेंटिंग भी लगा सकते हैं इस फोटो को आपने अपने घर के किसी भी साउथ डारेक्शन में दक्षिन दिशा की दिवार पे आप इसे लगाएं इ या शुकल बक्ष की जो ही पूर्णिमा हो उसको आप स्थापित करेंगे तो यह अधियन दुश्यूब होगा और शुक परिणाम आपको अवश्य देगा और उस दिशा में लगा करके आप देखेंगे कि धीरे-धीरे घर में सौभाग के आने लगा है धन में और परभुत आप निश्च जानिए कि आपनी जनम कुडली के ग्रह प्रहोत ही खराम है तो ऐसे में आप क्या करेंगे आप अपनी जनम कुडली के ग्रहों को सुधारने के लिए जो स्क्रीन पर हमारे शनी भीट मंदिर नई दिली के नंबर आ रहे हैं वहाँ पर आप फोन करेंगे और अपनी जनम कुडली मुद्से हमारे गुरुजी गुरुरजनीष रिशी जी से या स्वामी राज रिशी जी से आप अवश्य दिखारें हम आपके ग्रहों को देखेंगे कौन से ग्रह ऐसे हैं जो आपको फल ही नहीं ले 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 आप उपाई कर रहे हैं तो भी नहीं लग रहा या औरने कोई आप चीज करने कोशिश कर रहे हैं जीवन में तो भी आपको पल नहीं दे रही तो ऐसा कौन सा ग्रह है जो आपको इतना बुरा प्रभाव दे रहा है उसका उपाई करेंगे उसको ठीक करेंगे तो निश्चित रूप से आपका जीवन और प पीश चार्च की जाती है आपको पूप ATEM के मारधय से अगांट के मारधयम से और यंकि यही समण्य को पीस हमारे सकते हैं क्योंकि यह कि जो पीस है enf usa साल से हम ये एजुकेशन दे रहे हैं, बहुत सी लड़कियों को इंडिपेंडेंडेंट बनाया है, अपने पैरों पर खड़ा किया है, उसके लिए हम ये प्रयोग करते हैं, साथ ही यो प्रशाद वित्रन होता है, गरीबों के बीच में लंगर सेवा होती है, हर मंगलवार, ह हर शरीवार, उसके लिए प्रयोग करते हैं, साथ ही हर शुक्रवार को जो मैं यक्य करती हूँ, आप सभी लोगों के लिए जो भी व्यक्ति मुझसे रिक्वेस्ट करते हैं, या जो भी व्यक्तियों को मेरी प्रांधना के आवशक्ता है, अपने हर सब्सक्राइबर के भी फ्रीज प्रयोग की जाते हैं, साथ ही आने वाले समय में, जो हम दग है, शांती स्थल बनाना चाहते हैं, शक्ती पीत बनाना चाहते हैं दिली में ही, उसके लिए ये प्रयोग किया जाएगा, तो जो लोग भी सामर्त हैं, जिनके पास धन है, इश्वर ने उनको दिया है, इश्वर ने और दें, लेकिन आप सामर्त हैं यदि, तो अवश्य ही पीस दे के अपनी कुर्णी दिखाएं, लेकिन यहाँ प्रश्णा आता है, बहुत से लोग कहते हैं, गुर्मा आमरे पास पीस नहीं हैं, तो ऐसी स्थिति में हमने एक स्वामी जी को बिठाया है, जो शरीवार और इतवार को बिल्कुल प्री आपकी कुर्णी देखते हैं, तो जो लोग बिल्कुल सच में ही गरीम हैं, उनके पास बिल्कुल पैसा नहीं खर्च करने के लिए, और फिर भी वो अपना उपाय जानना चाहते हैं, उसके लिए हमने एक स्वामी जी को बिठा उनकी जो भी खर्चा है, वो हम मंदिर की तरफ से देते हैं, लेकिन वो आपकी कुंडली फोन पर प्री देते हैं, आप हमारे हाँ फोन करके उस बारे में भी पता कर सकते हैं, वो सेवा केवल और केवल आप ही लोगों के लिए जो गरीब यठते हैं, उनके लिए रखी कारण आज पूरी दुनिया में हमारा नाम है, पूरी दुनिया में 130 देशों से लोग हमारे पास आते हैं, और बहुत से लोगों को पायर भी प्राप्त होता है, आप सभी को मैं अपना आशिरवात देती हूं, भगवान, श्रिष्णु, माता लक्ष्मी, सदा आपके हाँ करें, आपको आशिरवात दें, धन की कमी कमी आपको नसता है, और जितना भी आवशक है, उतना धन आपको प्राप्त गोता रहें, ऐसी इस दिवाली में आपको ग्लैसिंस दे रही हूं, आशिरवात दे रही हूं, भगवान आपकी सभी मनुकांग्रा पूर्ण करें, जय हमारे वेदों, पुराणों, धर्म ग्रन्थों और योत्य शास्त्रों पर आधारित उपायों को और अतिक जान्थे के लिए हमारे द्वारा बनाई गही और वीडियोस को यहाँ पर क्लिक करके आप देख दिरें झालतो है झालतो है सबीछ पर योत्त्रों करें खावारा बनाई आप देख दिरें।